Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see registration form in our React application. जी हाँ गाइस, फाइनली कुछ चीज़ जो आपको बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है, that is अब हम हमारे registration form पे कैसे काम कर सकते, डेटा कैसे गेट कर सकते हैं एंड बैक एंड को डेटा हम कैसे फॉरवर्ड कर सकते हैं, वो आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा। लेकिन वो तरीके जो आपको नहीं फॉलो करना है, क्योंकि मुझे मालूम है आप में से बहुत सभी लोग इस तरीके से फॉर्म को फिल करने वाले हो, जो कि मैं बताऊंगा, जो कि लाइक आप कर सकते हो बट वो बहुत हेक्टिक है, लेंदी है एंड आप ना करो तो बेटर रहेगा। एंड कल के वीडियो में मैं आपको एक्चुअल तरीका बताऊंगा। तो आज का वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा आपको आइडिया आने वाला, देख लीजिए। तो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने first name, last name, email and ये नंबर अपडेट कर दिए, पासवर्ड कुछ भी। एंड यहाँ पे बेस्ट पार्ट एक ये था कि जब जब मैं कुछ भी लिख रहा हूँ, मेरा वो जो नंबर है वो यहाँ पे ऑन the spot top पे आप देख सकते हो अपडेट हो रहा है, वो जो वैल्यू है टॉप पे वो अपडेट हो रहा है। ठीक है, विनोद अगर बहादुर भी लिख दूँ इस तरीके से तो आप देख सकते हो कि वो टॉप पे वैल्यू अपडेट होता है। एंड अगर मैं इंस्पेक्ट करता हूँ, कंसोल पे चलता हूँ एंड साइन अप करता हूँ, बूम गाइस सी, तो ये वो डेटा है जो मैं बैक एंड को पास करूँगा। जब आप नोड एक्सप्रेस में बनाओगे ना अपना कोड बैक एंड का, कि ये देखिए मैं कोड भेज रहा हूँ, प्लीज़ आप इसको डेटाबेस में ऐड कर दीजिए आपके मोंगोडीबी या माईएसक्यूएल में, तो वो कोड भी यहाँ पे सब रेडी है। तो ये एक्चुअल, अ, लाइव जो I mean real developers ऐसे ही काम करते हैं। बट ये जो तरीका मैं आज बताऊंगा ना, बहुत सभी लोग ये करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये सही तरीका नहीं है। ठीक है, तो ये वीडियो आज बहुत इंपॉर्टेंट है एंड ये सब कुछ कैसे हो रहा है देख लीजिए। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि हम हमारे, अ, वी एस कोड एडिटर पे आ चुके हैं। एंड मैं यहाँ पे, अ, ऑलरेडी मैंने क्या किया है, हमारा जो ये हुक्स है उसके अंदर ये जो registration dot J S X file है वो मैंने क्रिएट की। आप I hope आप बहुत क्लियरली देख सकते हो ओवर here. And इस, इसी के साथ साथ मैंने index dot C S S करके एक फाइल क्रिएट की है, जिसके अंदर मेरा जो, अ, सी एस एस का जो फाइल है वो मैंने ऐड करके रखी हुई है। अब रजिस्ट्रेशन में अगर आप देखोगे तो ज़्यादा कुछ भी नहीं है, सिंपल एक फॉर्म है, एक एच वन, एक पैराग्राफ, एक लेबल है फर्स्ट नेम, जिसमें इनपुट टाइप में text, name, place holder and then required, इतने से एट्रीब्यूट्स रखे हुए हैं, सब कुछ सेम है। एंड एट दी एंड में एक इनपुट टाइप का एक ब-, आ, बटन है, आई मीन एक सिंपल बटन है जिसको टाइप सबमिट देके साइन अप दिया हुआ है। तो बस इतना सिंपल प्योर एच टी एम एल का कोड है, React का कुछ भी इसमें लेना देना नहीं है। बट अब हमें React का इसमें लेना देना है क्योंकि मुझे यूजर का डेटा चाहिए एंड बैक एंड में मुझे पास करना है। कैसे होगा देखो, ये तो मुझे मालूम है कि यूजर इनपुट फील्ड में कुछ भी टाइप कर रहा तो डेटा चेंज होता है, एंड जब भी डेटा चेंज होता है we need state to handle that data. तो ये है मेरा फर्स्ट नेम, ये है मेरा लास्ट नेम। तो मैं क्या करूँगा गाइस, एंड I hope आप समझ चुके हो हम क्या करने वाले हैं। एंड that is मैं यहाँ पे चलूँगा एंड इस जगह पे, एंड ऑलवेज टॉप लेवल पे आपको डिफाइन करना होता है, तो मैंने इस तरीके से डिफाइन कर दी। So now we have a first name, last name, email, password and then phone number. इस तरीके से मैंने पांच स्टेट वेरिएबल क्रिएट कर ली है। अब हर एक को मैं क्या करूँगा, वैल्यू एट्रीब्यूट जो होता है, है ना, इक्वल टू वो मैं पास कर दूंगा इस तरीके से। अब सेम ये जो पार्ट है कॉपी पेस्ट, यहाँ पे भी we have this value attribute paste, यहाँ पे वैल्यू एट्रीब्यूट पेस्ट, एंड इस जगह पे भी रिक्वायर्ड के बाद इसको मैंने कर दी पेस्ट। अब ये जो पर्टिकुलर पार्ट है यहाँ पे we have this phone number, ये जो पार्ट है गाइस यहाँ पे आपका ईमेल आ जाएगा, sorry it's not email, it's your password, ठीक है। यहाँ पे आपका आ जाएगा वो ईमेल, यहाँ पे आप आ जाएगा आपका लास्ट नेम, ठीक है। सो, याद है कल की वीडियो में मैंने आपको कंट्रोल एंड then uncontrol के बारे में बताया था। अब अगर मैं इंस्पेक्ट करता हूँ एंड कंसोल पे करता हूँ तो अब आप देखो ओके ये तो बहुत सिली मिस्टेक है एंड that is कि useState को डिफाइन नहीं किया बोल रहा है, तो हम डिफाइन कर देते हैं, ठीक है। And by for some reason आजकल वो हो नहीं रहा ऑटो इम्पोर्ट। एंड अब मैं यहाँ पे चलता हूँ फ्रॉम our React application, ठीक है। एटलीस्ट ये सब चले गए। यहाँ पे मैं आता हूँ, तब यहाँ पे एक प्रॉब्लम आप देखना बताता है एंड मैंने कल ही की वीडियो में आपको बताया था कंट्रोल्ड वर्सेस अनकंट्रोल्ड, एंड ये भी बताया था अगर आप सिर्फ वैल्यू प्रॉप पास करते हो, ठीक है, एंड उस पर अगर आप स्टेट वेरिएबल ऐड कर देते हो तब ये पूरा पावर React के पास चला गया। अब React बोल रहा है अगर डेटा चाहिए यूजर जो भी टाइप कर रहा है then you need to use onChange event handler, वही मुझे यहाँ पे बता रहा है। अभी भाई onChange event handler use करो, यहाँ पे आप देख सकते हो, है ना। तो अब मुझे क्या लगेगा हर एक जगह पे, अब जहाँ जहाँ ये वैल्यू एट्रीब्यूट है मुझे वहाँ क्या लगेगी, वहाँ पे मुझे ऑन चेंज, ये जो मेरा हैंड हैंडलर है ऑन चेंज वो मुझे लगेगा। एंड मैं एक फंक्शन कॉल करता हूँ यहाँ पे वो डेटा को पाने के लिए, and that is handle input change, handle input change, ठीक है। ये मैंने कॉपी की, देखो हर जगह मैंने ऑन चेंज डिफाइन कर दी। मैं यहाँ पे आऊँगा क्योंकि मुझे डेटा चाहिए ना, सो कॉन्स्ट इस तरीके से मैं चल रहा हूँ यहाँ पे एंड यार this is it. अब यहाँ पे अगर आपको लग रहा बहुत ही ज़्यादा ईजी है जैसे हम हर बार करते हैं, that is set first name, है ना। तो लेट्स से सेट फर्स्ट नेम, यहाँ पे यहाँ इवेंट डॉट टारगेट है ना डॉट वैल्यू, अगर आपको लगता है कि हम ये कर सकते हैं इस तरीके से, है ना। एंड uh, अब उसी तरीके से लास्ट इसी को ही मैं कॉपी करता हूँ पहले तो फाइव टाइम्स, ठीक है। यहाँ पे set, then we have a last name, here we have a set, we and then we have a email, here we have a set and then we have a password, and then here we have a set and then we have a phone number, not a password, it's a phone number, phone number, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि मैं ये कर दूंगा एंड मेरा काम हो गया है, है ना, तो मैं आपको बताता हूँ। मैं चलता हूँ नेट, इसको एक बार मैं हटा रहा हूँ, कोई वार्निंग तो नहीं है। अब मैं कंपोनेंट पे चलूँगा, we have this registration वाला पार्ट बहुत क्लियर देख सकते हो। Here we have this state, इसको अगर मैं जूम कर देता हूँ तो मैं आप लोगों को यहाँ पे बहुत क्लियरली दिखा सकता हूँ, ध्यान से देखना। एंड बूम गाइस सी, ये देख लीजिए क्या हो गया, स्टेट थापा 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 थापा। इवन यहाँ पे भी देख लीजिए, ये देखो पहली बात तो इन सबको अपना खुद का एक नंबर याद होता है, इन सब का अपना एक ऑर्डर होती है। मैंने बताया था, याद है React हुक्स के जो रूल्स थे।
एंड सेकंड थिंग, ये भी थापा, ये भी थापा, ये भी था। अब एक बात बताओ, क्यों ऐसा हुआ? मैंने सिर्फ you know क्या चाहा था, मैंने ये चाहता यूजर जिस फील्ड में जो भी वैल्यू लिख रहा है वो तो बराबर मैंने सेट कर ही दिया। लास्ट नेम है तो उसकी अपनी वैल्यू, ईमेल है तो उसकी अपनी वैल्यू, पासवर्ड है तो उसकी अपनी वैल्यू, हम यही करते थे। बट अब जब मैं ये कर रहा हूँ तो ये मेरा काम नहीं कर रहा है, क्योंकि ये सही तरीका नहीं है, ठीक है। यहाँ पे the moment आप कुछ भी चेंज कर दोगे वो बाय डिफॉल्ट वो सबका चेंज करने वाला है यहाँ पे। तो अब मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ बताओ गाइस, अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं? सो अब हमें ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि भाई ये किस बेसिस पे हो रहा है। ये आई I mean mean, ये जो सेट फर्स्ट नेम है इसकी वैल्यू मुझे कब अपडेट करनी है, या ये जो सेट लास्ट नेम है इसकी वैल्यू मुझे कब अपडेट करनी है, कोई तो कंडीशन होगा ना। तो उसके लिए देखो कॉन्स्ट डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ, that is name and then we have this value equal to event dot target, ठीक है, ये मैंने कर दी। अब ध्यान से देखना, हमें यहाँ पे स्विच केस लगाना पड़ेगा। सिंपल, यहाँ पे केस में आ जाएगा गाइस आपका नेम, सिंपल नेम है ये, ठीक है। एंड that's why ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि नेम एट्रीब्यूट आप जरूर रखिएगा, ऑलवेज नेम एट्रीब्यूट का होना ज़रूरी है। अब यहाँ पे आप पहला कंडीशन लगा सकते हो, लाइक केस अगर वो आपका फर्स्ट नेम है देन आप क्या कीजिए, ये वाला जो पर्टिकुलर पीस ऑफ कोड है हटाओ एंड यहाँ पे इस तरीके से चिपका दो एंड आप ब्रेक कर दो, क्योंकि ये एक बार हो गया तो ख़त्म, ठीक है। अब ये तो एक केस हो गया, चलो ठीक है, कॉपी करता हूँ, यहाँ पे दूसरा केस रखता हूँ एंड यहाँ पे मैं लास्ट नेम कर देता हूँ। अब ये जो लास्ट नेम है इसको हटाता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे e dot target dot value लिखने की भी नीड नहीं है, क्योंकि वैल्यू को मैंने ऑलरेडी डिस्ट्रक्चर कर दी है, तो मैं डायरेक्टली वैल्यू भी लिख दूंगा तो भी मेरा ये काम करेगा। अब फिलहाल इन तीन को मैं एज it is ही रखता हूँ, चलो कोई बात नहीं, रिफ्रेश कर रहा हूँ, ठीक है। ये, आ, ये अब रिफ्रेश होता है, तब आप देखिए ये तो विनोद हो गया एंड ये थापा अपने आप हो गया। थापा अपने आप इसलिए हुआ क्योंकि मैंने लिखा है। मैं यहाँ पे बहादुर लिख देता हूँ, ये देखो, देखा ये स्टेट विनोद है, ये बहादुर है, ये स्टेट बराबर काम कर रहा है, ये वाला भी बराबर काम कर रहा है, बट बाकी के तीन फिर से ऑटोमेटिक बहादुर हो गए। क्यों? क्योंकि बाकी के तीन को हमने कुछ नहीं किया, हमने बोला the moment ये फंक्शन कॉल हुआ सबकी वैल्यू चेंज कर दे रहा है वो। तो गाइस अब इन तीनों को हटाओ एंड ये कोड आप लिख दीजिए। एंड सॉरी इसकी नीड यहाँ पे नहीं थी, इस तरीके से, ठीक है। एंड uh, इसको हटाओ, परफेक्ट। सो नाउ अगर ईमेल रहा तो हमें क्या करना है, अगर पासवर्ड रहा तो हमें क्या करना है, एंड फ़ोन नंबर रहा तो हमें क्या करना है, सिंपल। एंड अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ, तो एक चीज़ का वार्निंग आ रहा है and that is handle input change इस जगह पे। तभी मैं सोचूं प्रॉपर क्यों नहीं हो रहा है। देखो अब बराबर है सब, राइट। अब आई I mean mean, आप देख रहे हो ये वो तरीका है जो आपको नहीं करना है एंड ये करते हैं बहुत सभी लोग। देखो तो हम वापस यहाँ पे आ गए। तो गाइस अब आप देख सकते हो कि जब भी मैं कोई भी फॉर्म फिल करूँगा मेरा ये काम बराबर कर रहा है।
ये देखो मेरा ये काम बराबर कर रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो अब कोई प्रॉब्लम नहीं है एंड ये तरीका एकदम सही भी है, बट ये आपको नहीं करना है। आई I mean mean, बताओ यार कौन करेगा ये ऐसा कोड, मतलब पाँच पाँच, चलो ये तो फिर भी पाँच ही था कोई, लेकिन अगर दस फील्ड आ गया, सौ फील्ड आ गया, क्या आप सौ बार use case I mean switch case लगाओगे, क्या आप सौ बार ऐसे स्टेट वेरिएबल को क्रिएट करोगे? अब इतना ही नहीं, अब जब भी कोई फॉर्म को करेगा सबमिट तो डेटा भी तो आपको आगे फॉरवर्ड करना है ना। तो जब भी कोई ऑन सबमिट करेगा, हैंडल फॉर्म सबमिट, है ना, कॉपी कीजिए, कॉन्स्ट हैंडल फॉर्म सबमिट, यहाँ पे आइए इस तरीके से, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए क्या करना होगा। अब आप खुद मुझे बताओ क्या करोगे सबसे पहले, तो एक इवेंट आप ले लीजिए, क्यों? क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट हमें मिलता है एंड जब भी फॉर्म की बात आती है तो फॉर्म आपका guys by default you know वो सबमिट हो जाता है। So we need to prevent that default behaviour of our form, so prevent default by default इन्होंने दी भी हुई है। अब आपको क्या करना है, const form data will be equal to, यहाँ पे आपको क्या करना होगा, ये सभी के सभी जो डेटा है वो आपको पास करने हैं, ये जितने भी फर्स्ट नेम लास्ट नेम है ना, तो कैसे करोगे, ऑब्जेक्ट में ही हमें पास करना है, first name will be equal to our ये वाला फर्स्ट नेम। एंड एक चीज़ आपको मालूम है, अगर if both the key and value are same then we don't need to write it two times, एक ही बार लिख दो। तो वहीं आपका ये लास्ट नेम, वहीं आपका वो ईमेल, वहीं आपका वो पासवर्ड, वहीं आपका वो आपका आ, क्या था वो फ़ोन नंबर ना, या दिस इज इट. तो ये हो गया। अब ये जो कंसोल, अब ये समझ लो कि कंसोल डॉट लॉग मतलब आपका वो बैक एंड में आप डेटा पास करें वो फॉर्म वॉर्म लगा के। एंड गाइस यहाँ पे आप वीडियो देख सकते हो, यहाँ पे मैंने बहुत अच्छे से बताया मन एप्लीकेशन में कि कैसे React का डेटा आप बैक एंड को पास कर सकते हो, how to connect your front end with back end. Already वो सारा मन एप्लीकेशन में बना चुका हूँ, कोई टेंशन नहीं है। बट ये आप समझ लीजिए कि ये वो कोड है जिसके चलते मेरा डेटा मेरे बैक एंड को जा रहा है। कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ, अब कंसोल पे चलूँगा एंड बूम गाइस ये देख लीजिए मेरा first name, email, first name, last name, password, phone number, मुझे इस तरीके से मेरा डेटा आ गया। एंड टॉप पे जो मुझे डेटा दिखाई दे रहा था वो तो बहुत ही ज़्यादा ईजी है, वो तो कोई बड़ी बात है ही नहीं, वो जस्ट सिंपल एक कोड है जो मैं यहाँ पे अगर पेस्ट कर दूंगा तो बहुत ईजिली हमारा वो बन के रेडी हो जाएगा। एंड that is इस जगह पे पैराग्राफ के अंदर and simple hello my name is first name last name है ना, ये देखो हेलो माई नेम इज, ये देखो ना यहाँ पे आप देख पा रहे हो माई नेम इज़ ये, माई ईमेल एड्रेस इज, हालांकि मेरा ईमेल एड्रेस नहीं है ना ही ये मेरा मोबाइल नंबर है, बट इस तरीके से आप अपडेट कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अगर मैं बहादुर लिखता हूँ तो real-time में मेरा वो जो डेटा वो वहाँ पे अपडेट हो रहा है। तो ये वो तरीका है जो आपको नहीं करना है, बट स्टिल ये वो तरीका काम करता है। एंड अभी भी मुझे मालूम है बहुत लोग हैं जो इस तरीके से काम करते हैं, क्योंकि अगर चार हो पाँच हो तो भाई कोई प्रॉब्लम ही नहीं है ना, तो फिर तो ईजी था। मुझे लग रहा है कि अगर आपके पास कम से कम तीन डेटा भी होता है तो भी ये आप कर सकते हो, लेकिन अगर बहुत सारे input fields हो गए देन गाइस ये बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाएगा आपका। एंड एट द एंड में आप यहाँ पे डिफ़ॉल्ट केस भी रख सकते हो कि अगर कुछ भी मैच नहीं हुआ तो आप बता दो कि भाई ये सही नहीं है, ठीक है। बाकी मैं आपको कल की वीडियो में बताऊंगा एक सही तरीका जो एक्चुअल में रियल लाइफ जो डेवलपर्स है वो यूज़ करते हैं, ठीक है। So are you guys excited? क्योंकि ये तरीका भी सही है अगर आपका लेट्स से दो या तीन input fields होता है उनके लिए, बट लेट्स से सौ फील्ड्स है या जितने भी फील्ड्स हो तो उनको हम कैसे टैकल कर सकते हैं, एंड ये जो पर्टिकुलर पीस ऑफ कोड है इसको मैं सिर्फ दो लाइन में कैसे लिख सकता हूँ, समझ रहे हैं? आई मीन आपको मज़ा आ रहा होगा अंदर से, अरे सिर्फ दो लाइन में, समझ रहे हो, भले जितने भी हो, पचास फील्ड हो, सौ हो, सिर्फ दो लाइन में आपका काम हो जाएगा। वो सारी चीज़ें कैसे हो सकता है वो मैं आपको कल के वीडियो में बताऊंगा। एंड फाइनली आज ये Registration Form आपने देखा, डेटा कैसे गेट करना है, बैक एंड को कैसे भेजना है, वो भी मैंने आपको दिखाया। कल के वीडियो में भी मैं दिखाऊंगा, लेकिन और बेटर अप्रोच, बेटर तरीके से, ठीक है। So I hope guys finally आज का वीडियो तो आपको मजा आया एंड आपको सारे वीडियो मजा आ रहे हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये। हर एक वीडियो में कुछ नया सीखने मिल रहा है। प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के भर भर के शेयर कर दीजिएगा। And next target is one million subscribers, तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.